नमस्कार। चुनाव नतीजे मालूम चलने ही वाले हैं, लेकिन नतीजे जानने से पहले हवा में तीर छोड़ने वाली जो कवायद एग्जिट पोल के रूप में टीवी चैनल से लेकर आम घरों के ड्राइंग रूम्स में चर्चा के रूप में चल रही है, आज सवाल ये भी है कि उसे कितनी गंभीरता से लेना चाहिए। जीत हार तो एक अलग विषय है, लेकिन हाँ, इनकार इससे भी नहीं कि टीवी, सिनेमा और ओटीटी पर हर तरह के कंटेंट को भी मात दे रहे हैं एग्जिट पोल। तो सवाल ये कि इससे फायदा किसको होता है? जिस समय ये वीडियो मैं तैयार कर रही थी, उसी समय रिएक्शंस के लिए सुबह से नेताओं के घरों के बाहर तैनात हमारे मीडिया के साथियों ने rahul gandhi से भी ये सवाल पूछा। जवाब दिलचस्प था, सुनने लायक था।
इसका नाम एग्जिट पोल नहीं है, इसका नाम मोदी मीडिया पोल है। ये मोदी जी का पोल है, फैंटेसी पोल है उनका। Thank you.
Sir, कितनी सीटें आ रही हैं आपके हिसाब से?
सिद्धू मूसेवाला का सॉन्ग सुना आपने? 295, 295। सिद्धू मूसेवाला का सॉन्ग सुना आपने? 295, 295।
वैसे एग्जिट पोल को खारिज करते हुए राहुल जी भी प्रेडिक्शन का एक नंबर तो देते चले। तो आज इस वीडियो में जो पॉइंट्स मैं डिस्कस करने वाली हूं उसमें पहला पॉइंट है, क्या एग्जिट पोल टीवी चैनल्स का कुछ दिनों का खेला है? क्या एग्जिट पोल मनोरंजन के एक खुराक भर है या इनसे वाकई जनता के मूड का कुछ पता भी चलता है? सवाल ये भी कि आखिर हर बार एग्जैक्ट पोल से दूर क्यों रहता है एग्जिट पोल का नंबर? ये सवाल पैदा होते हैं टीवी न्यूज चैनल्स पर आई एग्जिट पोल की बाढ़ से। वैसे टीवी की दुनिया के अपने अनुभव के आधार पर आपको बताऊं तो चुनावी मौसम में टीवी के लिए तीन मौके किसी भी बड़े उत्सव की तरह होते हैं। कौन-कौन से? पहला, चुनाव की घोषणा के साथ ओपिनियन पोल, दूसरा, चुनाव खत्म होने के दिन एग्जिट पोल, और तीसरा, नतीजों का दिन यानी रिजल्ट डे। इनमें से टीवी चैनल्स के दो बड़े उत्सव निपट चुके हैं, यानी ओपिनियन पोल और एग्जिट पोल। आखिरी दौर का चुनाव खत्म होते ही टीवी चैनल्स पर एग्जिट पोल की बाढ़ आ गई। 2024 के लोकसभा चुनाव की exit polls भी वैसा ही ट्रेंड दिखा रहे हैं जैसा कि आमतौर पर पहले से ही अनुमान लगाया जा रहा था कि इस बार मोदी सरकार के लिए हैट्रिक तय है। हालांकि एग्जिट पोल का अतीत बहुत बुरा रहा है और इसके बावजूद एग्जिट पोल से मिले संकेतों से ही सब गदगद दिखाई दे रहे हैं। टीवी के एंकर्स चहक रहे हैं, बीजेपी समर्थक बल्लियां उछल रहे हैं। जाहिर है जब किसी के मन की होती है तो खुशी जताने का हक भी है, लेकिन फिर भी सवाल यह है कि रिजल्ट के अनुमान में हर बार की तरह मुंह की खाने के बावजूद एग्जिट पोल को लेकर इतना उत्साह क्यों बना रहता है? वैसे इस उत्साह के बीच एक दिलचस्प टिप्पणी abp news की चर्चा में दिखी, जिसमें कांग्रेस प्रवक्ता ने सीट्स के किलो और लीटर का गणित।
कि यशवंत भाई से मैं बड़ी मेरी गुजारिश है कि हरियाणा में ये जो है किलो में मापते हैं और बंगाल में ये लोग लीटर में मापते हैं। एक परसेंट पे आठ सीटें हटा देते हैं और हमारी दो परसेंट ज्यादा है, उसमें भी चार छह चार छह करते रहिए यशवंत भाई। चार तारीख को हम कम से कम दस में से आठ सीटें जीत रहे हैं।
इस चुनाव से पहले हुए तीन लोकसभा चुनावों का एक डेटा मैं आपके सामने रखती हूं और आपको समझाने की कोशिश करती हूं कि एग्जिट पोल में किसके लिए क्या अनुमान लगाया गया और उसके उलट नतीजा क्या आया।
तो 2009 की तस्वीर देखिए। चुनाव में चाहे स्टार नीलसन हो, CNN IBN, Dainik Bhaskar, India TV c voter हो, हेडलाइंस टुडे हो, यानी जिसका भी एग्जिट पोल आया उसमें यूपीए को औसतन एक सौ पचानवे सीटें दी गई थी और जब नतीजे आए तो यूपीए ने दो सौ बासठ सीटें हासिल करके सरकार बना ली। एग्जिट पोल में बीजेपी को तब औसतन एक सौ पिचासी सीट दी गई थी, लेकिन 2009 में बीजेपी को मिली एक सौ अट्ठावन सीट। इसी तरह 2014 के लोकसभा चुनाव में लगभग सभी एजेंसीज के एग्जिट पोल का जो औसत निकला था उसमें एनडीए को दो सौ तिरासी सीटों का अनुमान जताया गया था, जबकि यूपीए को 105 सीटों का। जब 2014 के लोकसभा चुनाव का रिजल्ट आया तो एनडीए को मिली 336 सीटें और यूपीए सिर्फ 60 सीटों पर ही सिमट गया। 2014 में सिर्फ एक एजेंसी चाणक्य के अनुमान ही रिजल्ट्स के बेहद करीब रहे। चाणक्य ने उस चुनाव में एनडीए को 340 सीटों का अनुमान लगाया था और जब रिजल्ट आया तो एनडीए को 336 सीटें हासिल हुई। 2019 के लोकसभा चुनाव में सारी एजेंसीज के एग्जिट पोल का औसत बता रहा था कि एनडीए को 306 सीटें मिल सकती हैं, लेकिन जब नतीजे आए तो एनडीए ने तीन सौ तिरपन सीट के प्रचंड बहुमत के साथ फिर से सरकार बना ली। 2019 में एग्जिट पोल में यूपीए को 120 सीटों का अनुमान जताया गया, जबकि सीट मिली 93। हाँ, इन एग्जिट पोल से इतना अनुमान जरूर लग जाता है कि बढ़त किस पार्टी या किस गठबंधन को है। लोकसभा चुनाव का एक मोटा-मोटा ट्रेंड जरूर समझ में आ जाता है, लेकिन विधानसभा चुनाव का अनुमान लगाने में एग्जिट पोल अक्सर फेल हुए हैं। जैसे अगर विधानसभा चुनाव के लिए इंडिया टुडे ग्रुप के एक्सेस माई इंडिया नाम की एजेंसी के एग्जिट पोल कल से बड़े वायरल हो रहे हैं पश्चिम बंगाल को लेकर, जिसमें बंगाल में बीजेपी की सरकार बनते हुए दिखाई गई।
And the BJP 134 to 160. So the midpoint for the BJP is 147, which is exactly halfway in this election, takes the BJP just over the majority mark.
सबको पता है कि जितना इंडिया टुडे ग्रुप ने बीजेपी की सीटें दिखाई थी, बीजेपी उसकी आधी भी नहीं ला पाई थी और 215 सीटों के प्रचंड बहुमत के साथ ममता बनर्जी ने फिर से सरकार बनाई थी। एग्जिट पोल की विश्वसनीयता इतनी बार सवालों में घिर चुकी है कि इस बार भी उस पर सवाल उठाने वाले कम नहीं। जैसे समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav का ये ट्वीट देखिए, वो साफ स्पष्ट कह रहे हैं कि विपक्ष ने पहले ही घोषित कर दिया था कि भाजपाई मीडिया भाजपा को 300 पार दिखाएगा, जिससे घपले करने की गुंजाइश बन सके। और आज का ये भाजपाई एग्जिट पोल कई महीने पहले ही तैयार कर लिया गया था, बस चैनल्स ने इसे चलाया आज है। तो akhilesh yadav किसी तरह के घोटाले तक का जिक्र कर रहे हैं। बहरहाल अब 2024 के लोकसभा चुनाव के सारे एग्जिट पोल आपके सामने हैं। टीवी न्यूज चैनल्स को 2-3 दिन का अच्छा खासा मसाला मिल गया है। इन्हीं नंबर्स पर 4 जून तक बहस भी चलती रहेंगी, गाथाएं गाई जाती रहेंगी, भजन होते रहेंगे, रेटिंग्स बटोरी जाती रहेंगी। इस लिहाज से देखें तो एग्जिट पोल उत्तेजना के व्यापार से कम नहीं, मतलब एक्साइटमेंट बढ़ाने का बिजनेस है। अब ये आप पर है कि टीवी की चर्चाओं में मैक्सिमम कवरेज हासिल करने वाले कंटेंट को आप मनोरंजन की दृष्टि से देखते हैं या फिर देश के लिए जरूरी विषय के रूप में।
इस सवाल का जवाब आपकी नजर में क्या है, कमेंट्स में हमें जरूर बताएं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत धन्यवाद। NEWS BEATZ को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बाकी परिवार के साथ, दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर करें। और अगर आप हमें आर्थिक रूप से सहयोग करना चाहते हैं तो NEWS BEATZ के आप मेंबर बन सकते हैं। अलग-अलग कैटेगरीज के ऑप्शन अगर आप ज्वाइन टैब दबाएंगे तो उसमें उपलब्ध हैं। हमारा कंटेंट बिना किसी फंडिंग के तैयार होता है, इसीलिए आपसे मिलने वाले आर्थिक सहयोग के जरिए ही हमारा कंटेंट और मजबूत होता है, स्वतंत्र रहता है। बहुत धन्यवाद।